नमस्कार, आप देख रहे हैं Bollywood Kesari और मैं हूं आपके साथ एकता। मैं लेकर आई हूं बॉलीवुड के कुछ लेटेस्ट अपडेट। छोटे पर्दे की चर्चित बेटी कहे जाने वाली रतन राजपूत एक बार फिर से चर्चा में आ गई है। दरअसल फिल्म इंडस्ट्री में हमें जितनी चकाचौंध और ग्लैमर देखने को मिलती है, उसके पीछे एक काली सच्चाई भी होती है और कहीं ना कहीं इसका शिकार हर एक स्टार को होना ही पड़ता है। और इसी में रतन राजपूत का नाम भी शामिल है, जहां हाल ही में एक्ट्रेस ने अपने कास्टिंग काउच की आप बीती सुनाई है, जिसे सुनकर हर किसी के होश उड़ गए हैं। तो क्या कहा है रतन ने, जानते समझते हैं इस रिपोर्ट में। दरअसल रतन राजपूत ने अपने ताजा ब्लॉग में स्ट्रगल के दिनों को याद करते हुए कहा कि आज से 14 साल पहले की बात है, मैं अभी-अभी मुंबई गई थी। एक 60 से 65 साल का आदमी था, उसने मेरा अपमान किया। कहा अपने बाल देखो, अपनी स्किन देखो, ये कैसे कपड़े पहने हैं, तुम्हें तो अपना पूरा लुक बदलना पड़ेगा, पूरा मेकओवर करना पड़ेगा और यह सब करवाने में तकरीबन 2 से 2.5 लाख रुपए खर्च होंगे, लेकिन मैं तुम पर लाखों रुपए खर्च क्यों करूं? यदि तुम चाहती हो कि मैं तुम पर पैसे लुटाऊं तो तुम मुझे अपना गॉडफादर बनाना होगा, मुझसे दोस्ती करनी होगी। वहीं रतन ने आगे बताया कि ये सब सुनकर मैं बहुत ज्यादा डर गई थी और तभी मैंने उससे कहा कि आपकी उम्र मेरे पिता के बराबर है, तो मैं आपसे दोस्ती कैसे कर सकती हूँ। हाँ, मैं आपका सम्मान करती हूँ, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा करूंगी। मेरी बातें सुनने के बाद वो आदमी मुझसे नाराज हो गया और कहने लगा कि मैं कोई गाइड वाइड नहीं करूंगा, यहाँ सिर्फ दोस्ती होती है। अगर तुम अभिनय की दुनिया में कदम रखना चाहती हो तो यह सब ड्रामा बंद करो, थोड़ा स्मार्ट बनो। वहीं रतन ने यह भी बताया कि इस दौरान आदमी ने अपनी सारी हदें पार कर दी और पिता वाले बात पर तो इस कदर भड़क गया कि उसने ये तक कह डाला कि सुनो, अगर मेरी बेटी भी एक्ट्रेस बनती तो मैं उसके साथ भी सोता। मैं तो ये सुनकर हैरान हो गई थी। ये सुनने के बाद मैं जैसे तैसे वहां से निकली। हालांकि उस आदमी ने उस वक्त मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया, लेकिन उसकी ये सारी बातें मेरे दिमाग पर गहरा असर डाल दिया था। वहीं रतन इस हादसे के बाद से फिल्म में रोल के लिए किसी से कोई मीटिंग नहीं कर पाई थी और कहीं ना कहीं यही कारण भी है कि रतन अब टीवी की दुनिया से काफी दूर हो गई है। वहीं रतन ने कहा कि उस वक्त तो मैं उसको कुछ नहीं कह पाई, लेकिन अगर आज वो व्यक्ति मुझे मिल जाए तो मैं उसके मुंह पर चप्पल से मारकर उसे भगा दूंगी। मुझे आज भी उसकी सारी बातों मुझे आज भी उसकी सारी बातों को याद करके मेरा खून खौल उठता है। साथ ही रतन ने अपने ब्लॉग में आखिरी में लोगों को इंडस्ट्री में कॉम्प्रोमाइज न करने की सलाह भी दी। वेल, आप रतन राजपूत के ये कास्टिंग काउच की स्टोरी से कितने इंस्पायर होते हैं, ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वेल, अभी की इस रिपोर्ट में बस इतना ही। मैं एकता त्रिपाठी, Punjab kesari delhi से। अगर आप हमारे वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक जरूर करें और अगर आप हमारे वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।